Everyone, welcome back to the YouTube video guys. Guys मेरा नाम Somnath है। तो गाइस पिछले वीडियोस में हमने देखा था कि HTML टैग्स, थोड़ी बहुत HTML टैग्स देखे थे, जैसे कि हेडिंग टैग हमने देखा था, हमने हॉरिजॉन्टल लाइन टैग देखा था, हमने लाइन ब्रेक टैग देखा था। तो गाइस इस वीडियो में हम स्टार्टिंग से देखने वाले हैं कि एक HTML का प्रोग्राम का स्टार्टिंग लाइन क्या होता है, कैसे उसको लिखा जाता है, स्टार्टिंग से खुद से फाइल क्रिएट करके हम लिखेंगे। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आपने क्या, आपको क्या करना है, वी एस कोड खोल लेना है, जो कि आपने इंस्टॉल करा ही होगा पिछले वीडियोस में। तो आपको वी एस कोड खोल लेना है guys, and V S code का अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिखा रहा होगा ओपन फोल्डर, एक, एक ओपन फोल्डर का आ रहा होगा बटन, ओपन फोल्डर कर लेना है। मैं क्या करता हूँ, डेस्कटॉप पे जाता हूँ और एक यहाँ पे न्यू फोल्डर बना लेता हूँ, जिसका नाम मैं दे देता हूँ वेब डेव, ठीक है। ये वेब डेव को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो अब वी एस कोड क्या करेगा गाइस, वो वेब डेव फोल्डर को यहाँ ओपन कर लेगा, ओके, ठीक है। अब इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, एक फाइल बनाता हूँ जिसका नाम रहेगा index dot H T M L, ठीक है। गाइस इंडेक्स क्यों नाम दे रहा हूँ, क्योंकि क्योंकि गाइस इंडेक्स एक बहुत ही कॉमन नेम है, जो कि मैक्सिमम प्रोग्रामिंग के लाइन, प्रोग्रामिंग web development के फील्ड में मैक्सिमम टाइम आप index dot H T M L ही नाम यूज़ करने वाले, ये एक कॉमन रिकमेंडेशन है जो मैक्सिमम सब यूज़ करते हैं, ठीक है, ओके। तो गाइस आपको क्या करना है, मैं इसको छोटा कर देता हूँ ताकि बड़ा दिखे आपको, ठीक है। तो गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको शिफ्ट प्लस वन मारना है, जिससे एक्सक्लेमेशन का साइन आता है, और देन आपको एंटर मारना है। तो अब एंटर मारते साथ इतना सब आ जाता है। गाइस इसको इतना सब जो आ गया, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है H T M L boiler plate. Boiler plate किस लिए बोला जाता है, क्योंकि ये जो इत-, ये जितना चीज़ है, ये जितना लाइन्स है, ये आपको हर एक आपके HTML प्रोग्राम में चाहिए ही चाहिए, इसका बिना आप नहीं लिख सकते, ये आपको हर एक प्रोग्राम में इंक्लूड करना ही होगा। इसीलिए हमारा लाइफ आसान करने के लिए वी एस कोड वाले ने ये शॉर्टकट बना दिया है, ताकि हमें खुद से ये सारा चीज़ फिर से दोबारा हमें से लिखना ना पड़े, ठीक है। तो अब हम वही करने वाले हैं, इसका हर एक लाइन का मतलब समझते हैं, क्योंकि ये चीज़ जानना हमें बहुत ज़रूरी है कि यहाँ जो लिखा हुआ है ये सारा चीज़ वो किस लिए लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये लिखा हुआ बस लिखा हुआ मैजिक है, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। हमें समझ में आना चाहिए कि हम जो भी चीज़ यहाँ लिख रहे हैं वो असल में क्या है, इसका मतलब क्या है, ठीक है। तो समझते हैं। तो सबसे पहला लाइन यहाँ आता है डॉक टाइप HTML लिखा हुआ है। अब ये क्यों लिखा हुआ है, तो गाइस मैं आपको बता दूँ कि ये हम जो अभी HTML use कर रही है HTML version 5, इससे पहले भी HTML के बहुत से वर्जन्स थे, तो, अ, इसीलिए हम ये यहाँ लिखते हैं ताकि हमारे ब्राउज़र को पता चले कि हम जो HTML का कोड लिख रहे हैं ये HTML version 5 का कोड है। आपको मैं दिखा देता हूँ, अगर आप अगर आप या वेब वेब थ्री स्कूल्स में अगर आप नेट में भी सर्च करते हैं, देखो मैं सर्च कर दिखाता हूँ doc type H T M L meaning, आप देखो डब्ल्यू थ्री स्कूल्स एक वेबसाइट है गाइस, ये बहुत ही अच्छा वेबसाइट है। यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, देखो older H T M L documents, इसके नीचे आपको दिखा रहा होगा H T M L four point one में कैसे लिखा जाता था। देखो H T M L four point one में ऐसा था, X H T M L one point one में ऐसे लिख, लिखा था, but H T M L five में आके वो सिंपल हो गया डिक्लेरेशन। देखो द डिक्लेरेशन सिंपल, तो इसी से ये बहुत अच्छा बात है गाइस। तो हम आ, अच्छा फर्स्ट लाइन का मतलब समझ गए, क्योंकि हमें ब्राउज़र को बताना रहता है कि हमने, हम जो H T M L use कर रहे हैं वो H T M L five है, इसलिए हम ये लाइन लिखते हैं, इंक्लूड करते हैं प्रोग्राम में, ठीक है, फर्स्ट लाइन। अब सेकंड लाइन क्या H T M L, H T M L tag है, ये देखो एक टैग है, इसका ओपनिंग, ये इसका ओपनिंग टैग है, ये इसका क्लोजिंग टैग है। तो गाइस आप जितना अपना पूरा का पूरा एच टी एम एल का कोड जो भी लिखोगे ये इसी टैग के अंदर आना चाहिए, H T M L tag के अंदर, ठीक है। अब H T M L tag के अंदर ही ओपनिंग टैग में ये एक चीज़ दिखा हुआ है, इसको क्या बोलते हैं गाइस? तो गाइस एक टैग के अंदर जो भी आएगा उसको हम बोलते हैं एट्रीब्यूट्स। वो टैग के एट्रीब्यूट्स, एट्रीब्यूट्स क्या करते हैं, वो टैग के एडिशनल एक प्रॉपर्टीज देते हैं, ठीक है। अब समझते हैं, यहाँ लिखा है लैंग, लैंग मतलब क्या, language equals to E N, E N मतलब क्या, इंग्लिश। तो आ, हम ये बता रहे हैं ब्राउजर को कि हमारा जो प्रोग्राम लिखा हुआ है, हमारा कोड लिखा हुआ है, एच टी एम एल का पूरा कोड लिखा हुआ है, इंग्लिश में लिखा हुआ है, ये बता रहे हैं। हमारा जो कंटेंट है वो इंग्लिश में है। तो अगर मैं आपको इसको रन करके दिखाऊं तो आपको मैं दिखाता हूँ। तो अगर आपको इसको रन करना, आपको ब्राउजर में अगर देखना था, वो कुछ नहीं करना, डायरेक्ट यहाँ राइट क्लिक करना है, कॉपी रिलेटिव पाथ ये यहाँ करना है। हम क्या करने वाले इसको आपको फाइल लोकेशन से ओपन करें, आपको न्यू टैब बनाता हूँ, यहाँ आपको पेस्ट करना है, एक कॉपी नहीं कॉपी पाथ बनाता हूँ, आपको यहाँ पेस्ट करना है एंड then enter मारना है। तो ऐसे को ये खुल गया, पूरा वाइट है क्योंकि यहाँ तो कुछ हमने लिखा ही नहीं है, कुछ कुछ भी करा ही नहीं है, तो ये पूरा वाइट है। बट अगर मैं क्या करता हूँ, इसको इंग्लिश ई एस कर देता हूँ, ई एस मतलब क्या है गाइस, स्पेनॉल, जो स्पेनिश भाषा होता है, ई एस करता हूँ, इसको सेव करता हूँ, कंट्रोल एच मार के सेव कर देता हूँ एंड then यहाँ रिफ्रेश करता हूँ, तो देखो क्या होता है। तो गूगल हमें वो समझ गया ब्राउज़र कि ये जो कोड है वो स्पेनिश में लिखा हुआ, क्योंकि हम इंग्लिश प्रीफर करते हैं तो वो दिखा रहा है यहाँ पे ट्रांसलेट कर देगा। ओके, तो इसको हम वापस से सही कर देते हैं और वापस से रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, इजी। ओके, तो गाइस दूसरा टैग, इसके बाद एच टी एम एल टैग के अंदर ही दूसरा टैग हमें मिलता है क्या, हेड टैग। हेड टैग क्या करता है वो समझते हैं।
तो हेड टैग क्या करता है वो समझते हैं। हेड टैग हमारे HTML code का ऊपर एडिशनल प्रॉपर्टीज हमें हमारे ब्राउज़र को बताता है, मतलब हमारे HTML का कोड का एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज हमारे ब्राउज़र को बताया जाता है, वो है हेड टैग का वो सारा काम होता है। जैसे कि हेड टैग के अंदर ये पहला टैग है मेटा, मेटा टैग। अब मेटा टैग खुद एक सेल्फ क्लोजिंग टैग होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था बहुत से टैग्स भी ऐसे होते हैं जो सेल्फ क्लोजिंग होते हैं। तो मेटा टैग बहुत टाइप्स के होते हैं। अब जैसे ये मेटा टैग है, इसका यहाँ पे एट्रीब्यूट है कार सेट। ये कार सेट का मतलब क्या होता है, कैरेक्टर सेट, कैरेक्टर सेट। अब ये कैरेक्टर सेट में हमने दिया U T F eight. U T F eight क्या होता है गाइस? तो गाइस U T F eight एक एनकोडिंग होता है। जैसे कि आ, आ, जैसे कि आप बहुत सारे कैरेक्टर्स होते हैं, L A B C D के जितने कैरेक्टर्स हो गए, हिंदी के जितने कैरेक्टर्स हो गए, तो यू टी एफ एट वैसे ही एक एनकोडिंग है जिसके अंदर ये सारे कैरेक्टर्स हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखो, ये यू टी एफ एट का complete character set list of U T F eight, इसके अंदर क्या क्या आते हैं देखो वैसे इतने सारे हैं, बहुत सारे हैं। ये यू टी एफ एट एक कॉमन कैरेक्टर सेट है जो मैक्सिमम जगह यूज़ होता है। तो देखो इतने सारे हैं, आपको जि, जितने भी कैरेक्टर्स के यूज़ हैं आज तक आपके आ, आपके प्रोग्रामिंग में, वो सारे के सारे इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। तो यही है वो कार्य यू टी एफ एट। अब इसके ब, इसके बजाय और भी बहुत सारे आते हैं, बट वो हम मैक्सिमम जगह यूज़ नहीं होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं ये मेटा टैग में। अब ये मेटा टैग क्या करता है, तो गाइस ये मेटा टैग हमें स्पेशली डालना पड़ता है माइक्रोसॉफ्ट के ब्राउजर्स के लिए। माइक्रोसॉफ्ट के ब्राउजर्स का मतलब क्या है, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया, जितने भी प्रीवियस वर्जन थे, ओल्डर वर्जन वाले, और एज ब्राउजर जितने भी हैं वो सारा। तो ये हमें वो डालना ही पड़ता है उसकी वजह से, ताकि वो वो सारे ब्राउजर में भी रन हो, ठीक है। अब तीसरा टैग आता है मेटा, ये वाला, ये वाला tag name equals to view port. अब name equals to view port का मतलब क्या है, हम बता रहे हैं कि ये जो मेटा टैग है ये व्यू पोर्ट है। व्यू पोर्ट का मतलब क्या होता है, हमें जितना स्क्रीन दिख रहा है, जैसे ये हमने अभी अपना ये ब्राउजर खोला, हमने अपना index dot H M L यहाँ खोला, तो ये जितना स्क्रीन है व्हाइट कलर का आपको दिख रहा है, इसको बोला था व्यू पोर्ट। व्यू पोर्ट क्यों बोला जाता है, क्या कि हम इतने पार्ट को देखते हैं, इतने पार्ट हमें वेबसाइट विजिबल होता है, इसीलिए हम उसको बोलते हैं व्यू पोर्ट, ठीक है। अब इसमें हम कंटेंट इक्वल्स टू कंटेंट के अंदर बता रहे हैं width equals to device width. हम इस लाइन से हमारे ये मतलब हम ब्राउजर को ये बता रहे हैं कि हमारा कंटेंट मतलब हमारे वेबसाइट का जो विड्थ है वो वो वेबसाइट जो भी डिवाइस में ओपन है उसका विड्थ का बराबर है, ये बता रहे हैं, ठीक है। ये समझना गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम बता रहे हैं ब्राउजर को कि जो भी डिवाइस में ये वेबसाइट खुला हुआ है वो डिवाइस का जो विड्थ है वही हमारा व्यू पोर्ट का विड्थ होगा, ठीक है।
और initial scale equals to one, इसका मतलब क्या है कि हमारा जो कंटेंट है वो बिल्कुल भी जूम इन नहीं है और ना ही जूम आउट है, स्केल वन है, ये समझ सकते हैं। हो गया। Meta tag view port content width equals to device width and initial scale equals to one का मतलब क्या है कि विड्थ जो भी होगा वो डिवाइस का विड्थ के इक्वल होगा और बिल्कुल भी जूम इन नहीं होगा और जूम आउट नहीं होगा, ठीक है, ये समझ लिया हमने। अब यहाँ पे एक आता है tag, title tag. Title tag क्या करता है, हमारे वेबसाइट को टाइटल दे सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ से डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, जनरली यहाँ दिखता है, जैसे कि अगर मैं इसको चेंज कर देता हूँ और लिख देता हूँ web dev tutorial, तो अब देखो क्या होता है, यहाँ पे देखना गाइस, यहाँ पे देखो क्या होता है, रिफ्रेश करा, यहाँ पे आ गया वेब डेव ट्यूटोरियल। तो ये टाइटल होता है, टाइटल का काम यही है, ठीक है। तो गाइस ये तो आप समझ गए। अब दूसरा टैग क्या आता है, बॉडी टैग। अब बॉडी टैग का अंदर गाइस आप जो भी लिखते हो, जितना भी आपको यहाँ वाइट स्क्रीन में जितना भी दिखाना वो सब चीज़ आएगा बॉडी टैग में। जैसे कि मैं कुछ भी लिख देता हूँ तो वो आ जाएगा यहाँ पे, देखो। तो आपका जो मेन कंटेंट रहता है वो बॉडी टैग के अंदर रहता है, ओके, ठीक है। तो गाइस आप इस वीडियो में समझ चुके होंगे कि रिकैप कर लेते गाइस एक बार कि हमने समझा कि doc type H T M L tag क्या होता है, H T M L tag क्या होता है, उसका एक एट्रीब्यूट है लैंग एट्रीब्यूट, वो क्या करता है, हेड टैग क्या होता है, मेटा टैग क्या होता है, टाइटल टैग क्या होता है, हमने ये समझा। अब गाइस नेक्स्ट वीडियो में हम सम, हम क्या करेंगे, अपना एक वेबसाइट बनाएंगे, रेज्यूमे वेबसाइट, आपका खुद अपना आप रेज्यूमे में बनाऊंगा वेबसाइट में, ठीक है गाइस। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।